Hello and welcome students, now let's start common collector configuration. ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं कॉमन कलेक्टर को क्या है इसमें ये देखते हैं। इन द सर्किट डायग्राम, जो इसका सर्किट डायग्राम ये देख लीजिए, इसका सर्किट डायग्राम है। The base is input terminal, base हमारा इनपुट टर्मिनल है, emitter is output terminal, emitter output terminal है हमारा, and collector is the both common for both input and output terminal. ये देखिए इनपुट है, ये आउटपुट है, ये uh, हमारा कॉमन हो गया कलेक्टर हमारा इसमें, ठीक है। In the circuit arrangement input is applied between base and collector while output is taken between emitter and collector. देखिए इनपुट हमारा जो हो रहा है क्या हो रहा है, बेस और कलेक्टर के बीच में हो रहा है, तो इसका क्या होगा वी बी, वी बी सी। अगर वोल्टेज देखा जाए तो V B E C, V B C. और क्या है आउटपुट क्या है हमारा एमिटर और कलेक्टर के बीच में, तो क्या होगा यहाँ आउटपुट होगा वी ई सी, ठीक है। यहाँ से आउटपुट ये होता है। In, in common collector circuit input current is the base, input current is the base and जिसे हम लोग आई बी से डिनोट कर रहे हैं, and output current is the I E. तो ये आउटपुट हमारा हो गया, ये इनपुट हो गया, ये आउटपुट होगा आई ई हो गया, ठीक है। कॉमन क्या है हमारे पास, ये आई सी हमारे पास कॉमन है, ठीक है। ये इसका एन पी एन हो गया और यहाँ से इसका सर्किट हो गया। यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, आई रेजिस्टेंस को एक लगाते हैं, जो एमिटर के साथ है, यहाँ एक रेजिस्टेंस लगा रहे हैं जिसे हम आर ई से डिनोटेड करते हैं, ठीक है। आर ई से डिनोट कर रहे हैं, ये हमारा वोल्टेज लगा दिए, ठीक है। यहाँ फॉरवर्ड वाइस में, यहाँ एक रिवर्स वाइस में वोल्टेज यहाँ रिवर्स वाइस में लगा रहे हैं। तो अगर करंट एम्पलीफिकेशन देखें, करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर देखें जिसे हम लोग गामा से डिनोटेड करते हैं, it is the ratio, ratio of change, change in emitter current del I E, del I E to the change in base current, change in base current del I B होगा। क्या होगा, change in gamma is equal to change in I E upon change in I B, ठीक है। ये हमारा करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर होता है। अगर रिलेशन देखा जाए गामा और अल्फा के बीच में, हम लोग अल्फा के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, अल्फा और बीटा के बारे में। अगर अल्फा और गामा के बीच का रिलेशन दे, देखा जाए तो यहाँ से गामा का वैल्यू क्या है, del I E upon del I B, इसको इक्वेशन वन, वन मान लिया। और हम लोगों को ऑलरेडी पता है अल्फा is equal to क्या होता है, del I C upon del I E होता है। तो अगर हम लोग यहाँ से रिलेशन दोनों के बीच में निकालना चाहें तो निकल सकता है। तो आई क्या होता है, हमें, हमें पता है कि आई is equal to होता है I B plus I C. तो del I is equal to क्या होगा, del I B plus del I C होगा, ठीक है। तो ठीक इसी तरह यहाँ से डेल आई बी की वैल्यू अगर निकालें तो डेल आई बी की वैल्यू क्या आएगी, del I minus del I C. यहाँ से आई बी की वैल्यू मुझे निकल गई। तो अगर इस substituting the value I B del I B in expression one, इसमें uh, हम लोग सब्स्टिट्यूट करते हैं तो क्या निकल के आ जाएगा, gamma is equal to del I upon Del I E minus del I C dividing dividing the numerator and denominator of R H S by del I E हम लोग क्या करते हैं, आप न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर क्या करते हैं, डेल आई ई से डिवाइड कर देते हैं। डेल आई सी यहाँ से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा, और यहाँ डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ भी वन आएगा, और यहाँ डिवाइड करेंगे तो del I C upon del I E आएगा। तो one upon one minus del I C upon del I E. और डेल आई सी हमें पता है कि del I C upon del I E क्या है हमारे पास, अल्फा है। तो अल्फा निकल गया one minus one upon one minus alpha आ गया। तो यहाँ से गामा की वैल्यू अल्फा के टर्म में निकल के आ गई one upon one minus alpha. यहाँ से रिलेशन हम लोग को निकल गया अल्फा और गामा के बीच में। तो अगर हम लोग चाहें तो ये देखिए अल्फा और गामा का निकल गया। अगर हम लोग चाहें तो अल्फा बीटा और गामा तीनों को साथ में हम लोग रिलेशन यहाँ से फाइंड भी कर सकते हैं। ठीक है, तो expression of the collector current क्या होता है, जो हमारा आई ई क्या है, आई is equal to क्या होगा, आई is equal to हम लोग को पता है कि I is equal to I B plus I C होता है। ठीक है, इक्वेशन इसको थ्री हम लोग मान लिए। तो आई सी हम लोग को पता होता है, ऑलरेडी पता है कि आई सी is equal to क्या होता है, alpha I E plus leakage current I C B O. ठीक है, I C B O leakage current क्या है ऑलरेडी पता है। तो ये क्योंकि ये बहुत छोटा होता है, बहुत स्मॉल होता है, तो इसलिए हम लोग इसको नेगलेक्ट कर देते हैं, इसलिए हम लोग बहुत जगह नहीं भी लिखते हैं, इसलिए I C is equal to alpha I भी लिखते हैं और I C is equal to alpha I plus I C B U लिखते हैं। ठीक है, तो यहाँ से अगर आई की अगर इक्वेशन इसको फोर मान लिए, इक्वेशन फोर को हम लोग क्या किए, पुट इन इक्वेशन थ्री, इसमें सब्स्टिट्यूट कर दिए इक्वेशन आई सी की वैल्यू। ठीक है, इक्वेशन थ्री में तो आई is equal to क्या हो गई, I B I B plus alpha I plus I C B O. तो यहाँ से आई अल्फा आई की यहाँ भी है, अल्फा यहाँ भी आई है, इस आई को इधर ले आए तो क्या आएगा, आई एक कॉमन आ जाएगा, वन माइनस अल्फा हो जाएगा, तो I B plus I C B हो गया। यहाँ से आई की वैल्यू निकल के आ जाएगी, I B I B upon I B upon क्या होगा, वन माइनस अल्फा, और I C B upon one minus alpha. ठीक है, तो अल्फा हो गया। ठीक है, ये हम लोगों को ऑलरेडी पता है one one upon alpha one minus alpha जो होता है one upon one minus alpha is equal to beta one plus one होता है। ये इसका फार्मूला है जो हम लोग ऑलरेडी पढ़े हैं बीटा और अल्फा के रिलेशनशिप में, तो ये ऑलरेडी पता है। तो ठीक है, यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं beta beta plus one beta plus one into I B और यहाँ beta plus one I C B O is equal to I E. ठीक है, यहाँ से हम लोग आई की वैल्यू निकल गए और हम लोग को आ, क्या है, we have already I is equal to I I B plus I C है। यहाँ से अगर हम लोग आई बी की वैल्यू आई बी को डिवाइड कर दें, दोनों जगह डिवाइड कर दें, तो दोनों जगह डिवाइड कर देंगे तो क्या निकल जाएगा, I B upon I B plus Is equal to I B upon I B plus I C upon I B. यहाँ से वन आ जाएगा। आई सी और I I C upon I B हम लोगों को ऑलरेडी पता है I C upon I B is equal to beta होता है, तो यहाँ से निकल जाएगी वन प्लस बीटा, और आई अपॉन आई बी हम लोग ऑलरेडी पढ़ रहे हैं कि गामा होता है, तो गामा is equal to क्या होगा, gamma is equal to one plus beta. अब आ, मतलब gamma is equal to beta plus one, ये हो गया बीटा प्लस वन, मतलब बीटा के टर्म में रिलेशनशिप हो गया, और यहाँ हमें अल्फा के टर्म में रिलेशनशिप फाइंड हो गया, ठीक है। तो अगर इसका एप्लीकेशन देखें तो जो कॉमन जो कलेक्टर है इसका एप्लीकेशन देखते हैं तो ये it take the high input resistance and provided low output resistance. क्या करता है, इनपुट हाई अगर लेता है तो आउटपुट क्या करता है, लो प्रोवाइड करता है, ठीक है। ये इसका एप्लीकेशन है। अगर इनपुट कैरेक्टरिस्टिक देखते हैं तो इनपुट कैरेक्टरिस्टिक में अगर देखा जाए तो the input characteristic describe the relationship between input input base current I B and input base collector voltage V B C, ठीक है, जो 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 कि ये वोल्ट में और ये माइक्रो एम्पियर में है, ठीक है। The input base current I B is taken along the Y Y axis, along the Y axis and input voltage, जो वोल्टेज होगा कलेक्टर बेस कलेक्टर होगा is taken the at X X axis. तो हम लोग ये क्या करते हैं, to determine the input characteristic V E C at is kept at suitable fixed value. V E C को हम लोग क्या करते हैं, एक सुटेबल फिक्स्ड वैल्यू पर uh, इसको फिक्स कर देते हैं। यहाँ हम लोग क्या करते हैं, इनपुट जो कैरेक्टरिस्टिक में है, इनपुट कैरेक्टरिस्टिक में आउटपुट वोल्टेज को कांस्टेंट रखेंगे, ये क्योंकि आउटपुट वोल्टेज हमारा वी ई सी, तो हम लोग आउटपुट वोल्टेज को एक बार हम लोग फॉर एग्जांपल के लिए दो वोल्ट पर कांस्टेंट रखें। आप चाहो तो तीन पर, चार पर, जिस पर चाहो तो इनपुट को कांस्टेंट रख सकते हो। हम यहाँ स्टार्टिंग में इनपुट को हम लोग दो पे रखें, दो पर अगर रखते हैं, इनपुट को कांस्टेंट रख रहे हैं तो सॉरी आउटपुट को कांस्टेंट रख रहे हैं, सॉरी यहाँ आउटपुट को कांस्टेंट रखते हैं। वी ई सी हमारा क्या है, वी ई सी हमारा आ, उसको क्या करते हैं, कांस्टेंट रखते हैं, जो वी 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 क्या है, V V E V E C को एक कांस्टेंट वैल्यू पे रख दिए। और हम लोग क्या करेंगे, जो वी जो इनपुट करंट है वी बी सी, इसको हम लोग धीरे धीरे इंक्रीज करेंगे फ्रॉम जीरो टू वैल्यू तक, डिफरेंट वैल्यू तक। तो हम लोग जैसे जैसे डिफरेंट वैल्यू इसके क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं, तो input voltage V V V B E C V B C के प्रत्येक वैल्यू के लिए हमारा इनपुट जो करंट होता है आई बी को हम लोग नोट करेंगे। हम लोग करते क्या है, पहले हम लोग क्या किए, देखिए फिर से एक बार समझ लीजिए। हम लोग क्या किए, आउटपुट वोल्टेज को कांस्टेंट रख दिए दो वोल्ट पर, दो वोल्ट पर कांस्टेंट रख दिए के कारण से इनपुट वोल्टेज हमारा जो वी बी सी को वी बी सी को हम लोग क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं from zero to different value. और इनपुट वोल्टेज को वी बी सी के प्रत्येक वैल्यू के लिए क्या होगा, ईच वैल्यू के लिए इनपुट जो करंट होगा आई बी को हम लोग क्या करते हैं, नोट करते हैं, ठीक है। और इसके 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 लिए हम लोग एक ग्राफ ड्रॉ करते हैं।
और इनपुट करंट आई बी और इनपुट वोल्टेज वी बी सी के रिस्पेक्ट में एट कांस्टेंट एट कांस्टेंट यहाँ क्या हुआ? वी इसको क्या ड्रॉ किया? At constant V E C हम लोग दो, दो वोल्ट लेके कांस्टेंट किए यहाँ पर ये कर लिए। अब हम लोग करते हैं क्या कांस्टेंट करते हैं चार वोल्ट को कांस्टेंट करते हैं और चार वोल्ट पर कांस्टेंट कर दिए। कांस्टेंट जैसे करते हैं चार वोल्ट पर तो यहाँ एक दूसरे वैल्यू ले लिए नेक्स्ट वैल्यू चार वोल्ट पर ले लिए एग्जाम्पल के ले लिए तो यहाँ चार वोल्ट को कांस्टेंट किए तो वी बी सी को उसको हम लोग इंक्रीज करते हैं from zero to different value और आई बी को हम लोग नोट करते जाते हैं यहाँ से हम लोग नोट करते हैं तो इस तरह हम लोग हम लोग का ग्राफ बनता है ठीक है? तो आर इनपुट अगर देखा जाए तो input R I equal to क्या होगा? Del V C B upon del I B at constant V C ठीक है? ये हमारा इनपुट कैरेक्टरिस्टिक का हो गया। अगर आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक देखें तो आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक क्या है? वो सेम होता है जो हमारा कॉमन इमीटर Configuration था उसी की तरह सेम होता है। आ, सब कुछ सेम होता है। तो ये हमारा आई बी को हम लोग जैसे जैसे बढ़ाएँगे जैसे जैसे हम लोग आई बी बढ़ता है तो हमारा आई का यहाँ वैल्यू भी बढ़ रहा है देख रहे हैं। ठीक है ये हमारा नी ये कट ऑफ़ वोल्टेज होता है ये हमारा सेचुरेशन होता है और ये हमारा क्या होता है? ये हम लोग ऑलरेडी देखते देख रहे हैं देख लिए देख चुके हैं क्या होता है ठीक है। तो देखिए ये वाला जो सेम है देखिए इसके कारण से हम लोग जो ऑलरेडी हम लोग देख रहे थे यहाँ पर ऑलरेडी देख चुके थे ये क्या हो ये जो हमारा आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक था वी जो सी के लिए सी के लिए क्या, क्या कॉमन एमिटर के लिए सेम होगा हमारा वी सी सी बी के लिए मतलब ये CC के लिए। तो ये हमारा क्या होता है? Cut off region saturation active region ये तीन हो गया। ठीक है चलिए यहाँ पर इस क्लास को एंड करते हैं मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। ओके चलिए बाय थैंक यू.